अब तक कोई भी टीम सेमी फाइनल के लिए क्वालिफाइन नहीं कर सकी है गुरूप दो में बुधवार को भारत और बांगलादेश के बीच मुकाबला खेला जाएगा यह मैच दोनों टीमों के नजरिये से महत्वपूर्ण है हरने वाली टीम का सेमी फाइनल तक का रास्ता मुश्किल हो जाएगा टीम इंडिया इस मैच को जित कर सेमी फाइनल के लिए अपनी जगा मजबूत करनी चाहेगी एडी लेड ओल में इस मैच में बारिश के आसार है यह मुकाबला बारिश से धूल भी सकता है मंगलवार को एडी लेड में भारी इपारिश हुई जिस वज़र से भारतिय खिलाडियों ने इंडोर मैच प्रैक्टिस की भारत में आप तक टीन मैच खेले है इस में से दो जित और एक हार के साथ टीम के चार अंग है टीम इंडिया फिलाल गुरूप दो के अंग तालिका में दक्षिन आफरिका के बाद दूसरे स्थान पर है दक्षिन आफरिका के पाच अंग है वही बांगलादेश की टीम तीन मैचों में दो जित और एक हार के साथ चार अंगों के साथ तीसरे स्थान पर है हाला कि बांगलादेश का नेट रन रेट माइनस में है, मैच भारत और बांगलादेश दोनों के लिए मरत्वपुर्ण है, हाला कि बारिश की खलल की संभावना है, मौसम विवाग ने शाम के समय 60 फिर्दी बारिश की संभावना जताई है, भारत और बांगलादेश के भी मै स्थानिय समय नोसार शाम साड़े छे बजे शुरू होगा वही भारतिय समय नोसार इसकी शुरुवात दोपर डेड़ बजे होगी